Hello guys, welcome back to my another video. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ICSE क्लास टेंथ Biology का chapter number one, cell the structural and functional unit of life. तो गाइज ये चैप्टर क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के स्टूडेंट दोनों देख सकते हैं इस वाली वीडियो में, क्योंकि गाइज इस वाले वीडियो में मैं आपको मेन ये 15 parts of cell की टेबल एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जो कि क्लास नाइन्थ ICSE बुक में गिवन है। सो गाइज अगर आप क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए भी यूज़फुल है, और साथ ही साथ अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए भी यूज़फुल होने वाली है। चलिए गाइज शुरू करते हैं अपने पहले पार्ट से, cell मेम्ब्रेन। तो गाइज जो cell मेम्ब्रेन होती है वो एनिमल cell और प्लांट cell दोनों में प्रेजेंट रहती है। बस इसमें फ़र्क ये होता है कि प्लांट cell में ये cell वॉल के नीचे प्रेजेंट रहती है और cell मेम्ब्रेन एनिमल cell में सबसे बाहर प्रेजेंट रहती है। वो बाहर क्यों प्रेजेंट रहती है? क्योंकि प्लांट एनिमल सेल्स जो होते हैं इसमें cell वॉल नहीं होती है। अब गाइज एनिमल cell में cell वॉल इसलिए नहीं होती है क्योंकि cell वॉल जो है, cell वॉल की प्रेजेंस से क्या आती है, सेल्स में रिजिडिटी आती है, और ह्यूमन बॉडी में अगर सेल्स रिजिड हो जाएंगी तो वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसीलिए ह्यूमन सेल्स में जो होता है cell वॉल प्रेजेंट नहीं रहती है। तो cell मेम्ब्रेन क्या होती है गाइज, आउटर मोस्ट होती है एनिमल सेल्स में, ठीक है। ये सेमी परमिएबल होती है, ठीक है, लिविंग मेम्ब्रेन होती है और इसमें फाइन पोर्स प्रेजेंट रहते हैं, मतलब माइन्यूट माइन्यूट छेद इसमें प्रेजेंट रहते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइज इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब गाइज जो इसका मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो ये है कि ये लिपोप्रोटीन से मिलके बनी होती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसे आप हाईलाइट कर लें, ठीक है। अब बात कर लेते हैं चीफ फंक्शन की। जो चीफ फंक्शन होता है cell मेम्ब्रेन का वो क्या है कि it regulates the entry of certain solutes and ion. अब ये कैसे करती है रेगुलेट एंट्री को? क्योंकि ये सेमी परमिएबल होती है। सेमी परमिएबल का मतलब क्या होता है कि वो कुछ सेलेक्टिव चीज़ों को ही अंदर आने देगी और बाकियों की एंट्री को वहीं पे रोक देगी, ठीक है। दूसरा क्या है, it separates certain contents of the cell from the surrounding. Cell membrane से क्या होता है कि जितना भी cell का कंटेंट है, जो भी cell के अंदर साइटोप्लाज्म, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया और जितने भी ऑर्गन्स हैं वो cell के अंदर ही प्रेजेंट रहते हैं और वो बॉडी के जितनी भी आउटर इन्वायरमेंट है उसके साथ या फिर आउटर सराउंडिंग है उसके साथ मिक्स नहीं होते हैं। दूसरा, अब लास्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, ये चीफ फंक्शन ये है इसका कि जो cell मेम्ब्रेन होती है वो एनिमल सेल्स का शेप मेंटेन करके रखती है, ठीक है। ध्यान रखिए cell मेम्ब्रेन सिर्फ एनिमल cell का शेप मेंटेन करती है। अब बात करते हैं cell वॉल की। तो cell वॉल जो होती है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है प्लांट cell की। ये नॉन लिविंग होती है, ठीक है। अब ये कैसी होती है, जो हमारी cell मेम्ब्रेन थी वो हम सेमी परमिएबल थी, मगर जो cell वॉल है वो फ्रीली परमिएबल होती है, मतलब वो सारे सॉल्यूट्स जितने भी होंगे उन्हें अंदर आने देती है, ठीक है, बिना किसी मेम्ब्रेन के। वो एक कोई भी सेलेक्टिव मेम्ब्रेन नहीं है, वो सारे सॉल्यूट्स को अंदर आने देती है, ठीक है। अब ये किससे मिलके बनी होती है, ये सेल्यूलोज से मिलके बनी होती है। तो ये तो थे इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर। अब बात कर लेते हैं इसके चीफ फंक्शन की। जो cell वॉल है उसका चीफ फंक्शन क्या है कि वो हम जो हमारी प्लांट cell है उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है और उसे रिजिडिटी और शेप प्रोवाइड करती है। ये साइटोप्लाज्म जो है एक जेली लाइक स्ट्रक्चर है जो कि cell मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट रहता है। इसके अंदर क्या-क्या रहते हैं, सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड, सारी cell ऑर्गेनेलीज और वाटर और इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। अब इसमें इसका फंक्शन क्या है कि साइटोप्लाज्म के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट रहती हैं वो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन को परफॉर्म करती है, ठीक है। वहीं अब इसका दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि ये जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है वो साइटोप्लाज्म के अंदर ही होती हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि ये इनिशियल स्टेप प्रोवाइड करता है रेस्पिरेशन की। सारे रेस्पिरेशन के इनिशियल स्टेप साइटोप्लाज्म में ही होते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है, एक डबल मेम्ब्रेन इरेगुलर नेटवर्क है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इरेगुलर ये जो नेटवर्क्स हैं इन्हें हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। ये क्या होते हैं, दो टाइप के होते हैं, या तो स्मूथ होगा या रफ होगा, ठीक है। अब क्या है, ये जो हमने बात कर ली इनके चीफ कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, अब बात कर लेते हैं इसका फंक्शन क्या है कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या फंक्शन परफॉर्म करता है cell के अंदर। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो पहला मेन फंक्शन प्रोवाइड करता है या फिर परफॉर्म करता है वो क्या है कि वो एक सपोर्टिव फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है cell को। एक सपोर्टिव फ्रेमवर्क मतलब जैसे ये आप देख सकते हैं तो ये cell के अंदर को भी सपोर्ट करता है, जो इसके इंटरनल पार्ट्स है और इसके इंटरनल स्ट्रक्चर को सपोर्ट करता है और एक सपोर्टिव फ्रेमवर्क उन्हें प्रोवाइड करता है। दूसरा क्या है कि वो सिंथेसिस और transport of protein and fats में हेल्प करता है। तो ये दो थे इसके मेन फंक्शंस। अब बात करते हैं अपने फिफ्थ पार्ट के बारे में। तो गाइज मैंने आपको अभी तक जितने पार्ट बताए cell वॉल के अलावा, cell वॉल एक अकेला ऐसा पार्ट है जो प्लांट cell में प्रेजेंट रहता है। किसके रिस्पेक्ट में? अभी तक हमने जितने पार्ट्स पढ़े उनमें से cell वॉल सिर्फ प्लांट cell में प्रेजेंट रहता है, बाकी जितने भी ऑर्गन्स हैं वो दोनों प्लांट और एनिमल सेल्स में प्रेजेंट रहते हैं।
ठीक है, अब बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया की। तो गाइस जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है इसको power house of the cell भी बोलते हैं। अब इसे ऐसे पावर हाउस ऑफ cell क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये रिलीज करता है एनर्जी एटीपी के फॉर्म में। दूसरा इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ये सिंथेसिस ऑफ रेस्पिरेटरी एंजाइम्स में हेल्प करता है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये तो हमने पहले बात कर ली है इसके फंक्शन की। अब बात कर लेते हैं गाइस इसके कैरेक्टरिस्टिक की। इसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या-क्या है कि सबसे पहला जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है ये एक सॉसेज लाइक स्ट्रक्चर होता है जो डबल और डबल वॉल्ड रहता है, और इसकी इनर वॉल जो होती है वो इस फोल्ड के फॉर्म में रहती है, ऐसे फोल्ड्स के फॉर्म में रहती है, और इन फोल्ड्स को हम क्रिस्टे कहते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया का चीफ कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये भी है कि इसके अंदर इसका खुद का राइबोसोम्स प्रेजेंट रहते हैं, इनके अंदर इनके खुद के डीएनए भी प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं गोल्जी अपैरेटस की। जो गोल्जी अपैरेटस रहता है तो ये क्या है, फ्लैटन मेम्ब्रेनस सैक है। ये आप देख सकते हैं, ये एक बोरी के फॉर्म में है। ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कोई भी हमारी जो बोरी रहती है जिसमें आलू रहते हैं या फिर चावल रहता है, वो एक पहले जो एक सैक के फॉर्म में रहती है। अगर वो बोरी खाली है तो वो जिस तरीके से सेटल हुई रहती है उसे फ्लैटन मेम्ब्रेन सैक बोला गया है। ठीक है, इसी फॉर्म में हमारा गोल्जी अपैरेटस रहता है। अब इसका मेन फंक्शन क्या है, एक तो ये synthesis and secretion of hormone करता है। दूसरा इसका मेन फंक्शन है कि ये formation of archosomes of sperm भी करता है। स्पर्म के जो आर्कोसोम्स होते हैं गोल्जी अपैरेटस उनका फॉर्मेशन करता है। अब बात कर लेते हैं राइबोसोम्स की। राइबोसोम्स क्या होते हैं, स्मॉल ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ये आप देख सकते हैं। या तो ये पूरे स-, हमारे साइटोप्लाज्म में फैले हुए रहेंगे, या तो आपको ये कहाँ देखने को मिलेंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की आउटर वॉल में ये देखने को प्रेजेंट रहेंगे। ठीक है, वहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे, वहाँ से आप इन्हें देख सकते हैं। दूसरा इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है कि ये सिंगल वॉल्ड रहते हैं, डेंस स्पेरिकल बॉडीज रहती हैं और आरएनए से मिलके बनी रहती हैं। इनका मेन फंक्शन है प्रोटीन सिंथेसिस का। अब बात करते हैं अपने एट्थ ऑर्गन के बारे में जो कि है लाइसोसोम्स। तो लाइसोसोम्स क्या है, एक मेम्ब्रेनस सैक है जो कि हमारी गोल्जी बॉडी से बाहर निकला हुआ रहता है। ठीक है, लाइसोसोम्स जो होते हैं इनके अंदर 40 डिफरेंट टाइप ऑफ एंजाइम्स present रहते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। तो इसका जो मेन फंक्शन है, पहला तो इंटरसेल्यूलर डाइजेशन, इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन में हेल्प करता है हमारा लाइसोसोम्स। अब दूसरा क्या है, ये डाइजेस्ट कर देता है जितने भी फॉरेन सब्सटेंस रहते हैं उनके डाइजेशन कर देता है या फिर उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है। ठीक है, और ये डेड और रिमेनिंग जितनी भी cell ऑर्गेनेलीज रहती हैं इनको भी वो क्या कर लेता है, इनगल्फ कर लेता है। जितनी भी इंजर्ड या फिर डेड cell ऑर्गेनेलीज रहती हैं या फिर डेड सेल्स रहती हैं इन्हें ये इनगल्फ कर लेता है। ठीक है, इसीलिए इन्हें सुसाइडल बैग्स भी कहा जाता है। ये इसमें मेन था, इसे आप हाईलाइट ज़रूर करें।
ठीक है। एक और इसका और लास्ट जो मेन फंक्शन है वो क्या है कि कार्टिलेज का फॉर्मेशन जो होता है, कार्टिलेज जो बच जाता है बोन फॉर्मेशन के टाइम पे, उसका भी ये डाइजेशन कर देता है। कौन? हमारा लाइसोसोम्स। ठीक है, अब बात कर लेते हैं सेंट्रोसोम के बारे में। तो जो गाइस सेंट्रोसोम है, सेंट्रोसोम्स क्या होता है, वन और two centrioles surrounding the nucleus is known as centrosomes. ठीक है, ये, ये आप देख सकते हैं, ये हमारे सेंट्रोसोम्स हैं। इनका मेन फंक्शन क्या होता है कि ये इनिशिएट और रेगुलेट करते हैं हमारे cell डिवीजन को और स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, किसकी मदद से? एस्टर्स की मदद से। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा सेंट्रोसोम भी। अब तो गाइस जो प्लास्टिड है वो क्या होते हैं, डबल मेम्ब्रेन्ड होते हैं सेल्स। ठीक है, और ये क्या है, एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर रहती है जिनके अंदर क्या रहता है, हमारा क्लोरोफिल प्रेजेंट रहता है। अब जो प्लास्टिड होती है ये सिर्फ प्लांट cell में प्रेजेंट रहती है, वहीं जो हमने सेंट्रोसोम की बात करी थी वो सिर्फ एनिमल सेल्स में प्रेजेंट रहता है। तो अब जो हमारा प्लास्टिड है, अब बात कर लेते हैं ये कितने टाइप का होता है, क्योंकि इसका चीफ फंक्शन के बजाय आपको बताया गया है कि प्लास्टिड्स कितने टाइप के होते हैं। तो गाइज प्लास्टिड होते हैं तीन टाइप के, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, जो कि पिगमेंट क्लोरोफिल को स्टोर करके रखता है, ल्यूकोप्लास्ट जो स्टार्च को स्टोर करता है, क्रोमोप्लास्ट जो इम्पार्ट कलर करता है। इम्पार्ट कलर का मतलब जो भी हमारे फ्रूट्स हैं और जो भी प्लांट का कलर है, फ्लावर का कलर है, उसको प्रोवाइड करता है ये क्रोमोप्लास्ट। ठीक है, तो ये तो था प्लास्टिड्स का कैरेक्टरिस्टिक फंक्शन। अब बात कर लेते हैं मेन पार्ट की। मेन पार्ट क्या है हमारा? न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस क्या है? लार्जेस्ट cell ऑर्गेनेली है। ये मोस्टली क्या होती है, स्पेरिकल शेप की रहती है और अंदर से डेंस रहती है। इसके अंदर network of thread like structures present रहते हैं, ये धागे जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट रहते हैं जिसे क्रोमेटिन फाइबर कहते हैं, और क्रोमेटिन फाइबर के अंदर हमारा डीएनए प्रेजेंट रहता है। अब बात कर लेते हैं गाइज न्यूक्लियस की मेन फंक्शन के बारे में। तो न्यूक्लियस का मेन फंक्शन क्या है? एक तो ये cell के सारे फंक्शंस को रेगुलेट करता है, ठीक है, और जो क्रोमोसोम्स हैं, क्रोमोसोम्स के हेरिडिटिकल कैरेक्टरिस्टिक को भी ये कंट्रोल करके रखता है, और जितनी भी cell की, जो भी cell हमारी मर जाती है, ठीक है, या इंजर्ड हो जाती है, उन्हें क्या कर देता है, ये हटा देता है। अब बात करते हैं गाइस न्यूक्लियोलस की। तो न्यूक्लियोलस क्या है हमारा? One or more round shaped organelles which is present inside the nucleus. जो न्यूक्लियस के अंदर एक राउंड शेप्ड ऑर्गेनेली प्रेजेंट रहती है इसे न्यूक्लियोलस कहा जाता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं न्यूक्लियोलस के चीफ फंक्शंस क्या होते हैं। तो न्यूक्लियोलस जो होता है ये प्रोटीन सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करता है, और कैसे पार्टिसिपेट करता है? By the formation and storing of RNA. ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड के फॉर्मेशन और स्टोरिंग में ये हेल्प करता है हमारा न्यूक्लियोलस।
ठीक है, अब बात करते हैं क्रोमेटिन फाइबर की। तो क्रोमेटिन फाइबर क्या होते हैं? थिन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो कि हमारे न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट रहते हैं, इन्हें क्रोमेटिन फाइबर कहा जाता है। ये क्रोमेटिन फाइबर किससे मिलके बने रहते हैं? ये क्रोमेटिन फाइबर जो है डीएनए थ्रेड से मिलके बने रहते हैं। इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो तो पहले से बना रखी है, जिसमें मैंने आपको क्रोमोसोम्स के बारे में डिटेल में समझाया है, तो ये वाला पार्ट तो आपको वहाँ पे भी समझ में आ गया होगा। अब जो क्रोमेटिन फाइबर है इसका एक ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है, वो है कि वो हेरिडिटिकल इंफॉर्मेशन को कैरी करने में हेल्प करते हैं। अब बात कर लेते हैं वैक्यूल्स की। तो वैक्यूल्स क्या होते हैं? क्लियर स्पेसेस रहते हैं जो cell के अंदर प्रेजेंट रहते हैं, और ये इनकी जो आउटर कवरिंग होती है इनको हम टोनोप्लास्ट कहते हैं। अब बात कर लेते हैं इसका मेन फंक्शन क्या है। इसका पहला मेन फंक्शन है स्टोरेज ऑफ वाटर। ये वाटर के स्टोरेज में हेल्प करता है। दूसरा, वो टर्जिडिटी प्रोवाइड करता है। अब बात कर लेते हैं ग्रेन्यूल्स की। तो ग्रेन्यूल्स क्या रहते हैं? स्मॉल पार्टिकल्स या फिर क्रिस्टल लाइक ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट रहती हैं हमारे cell के अंदर, और cell के भी कहाँ, साइटोप्लाज्म जो है उसके अंदर ये प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, और इनका मेन फंक्शन क्या है? ये स्टोर करते हैं फूड फॉर द cell, जितने जो cell है उसके लिए फूड का स्टोरेज का काम करते हैं। ठीक है, अब गाइस ये मेन क्वेश्चन है, एग्जाम में ज़रूर पूछा जा सकता है कि प्लांट cell और एनिमल cell में डिफरेंस क्या-क्या है। तो चलिए उसे जान लेते हैं। जो प्लांट cell होती है they are generally larger in size, वहीं जो एनिमल cell होती है वो स्मॉलर साइज की होती है as compare to plant cell. जो हमारी प्लांट cell रहती है इसकी एक डेफिनेट cell वॉल रहती है जो कि सेल्यूलोज से मिलके बनी रहती है। वहीं जो एनिमल cell होती है उसमें कोई cell वॉल प्रेजेंट नहीं रहती है। जो प्लांट सेल्स होती हैं उसका साइटोप्लाज्म जो होता है ज़्यादा डेंस नहीं होता है, मगर जो एनिमल cell है उसका साइटोप्लाज्म डेंस रहता है। ठीक है, जो सेंट्रोसोम्स रहते हैं प्लांट cell में वो एब्सेंट रहते हैं, वहीं सेंट्रोसोम्स एनिमल cell में प्रेजेंट रहते हैं। वैक्यूल्स जो होते हैं लार्ज और मोर प्रोमिनेंट रहते हैं प्लांट cell में, मगर क्या रह-, वैक्यूल्स क्या रहते हैं, स्मॉल और टेम्पररी रहते हैं हमारे एनिमल सेल्स में। तो ये थे गाइस कुछ डिफरेंसेस और साथ ही साथ हमारा पूरे मेन पार्ट्स की टेबल। ठीक है, आई होप गाइस आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर आपको गाइस इनमें से कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट में पूछिए। So thank you guys for watching my video. Video अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में।